नमस्कार, मैं हूं काव्या कौशिक और आप देख रहे हैं Bihar Inshots. रोहतास से खबर निकल के आ रही है। दरअसल हमने आपको सुबह भी खबर बताई थी कि एक बच्चा जो है पुल के पिलर के बीच में फंसा हुआ है। आखिर पच्चीस घंटे के रेस्क्यू के बाद उस बच्चे को सही सलामत बाहर निकाल लिया गया है। दरअसल आपको बता दें कि ये बच्चा पच्चीस घंटे से जो है पिलर के बीच में फंसा हुआ था और रेस्क्यू टीम वहां पे लगातार मौजूद थी और कोशिश की जा रही थी कि बच्चे को निकाला जाए। ऑक्सीजन तक बच्चे तक पहुंचाया जा रहा था, बच्चे को खाना खाने के लिए दिया जा रहा था ताकि बच्चे का जो है वो रेस्क्यू हो सके। दरअसल आपको बता दें कि कल से ये जो है बच्चा वो बारह साल का बच्चा है जो कि पिलर में फंसा हुआ था। पच्चीस घंटे तक पिलर के बीच फंसे रहने से उसकी हालत खराब हो रही थी। रेस्क्यू के बाद बच्चे को एम्बुलेंस से Sasaram सदर अस्पताल भेजा गया। बच्चे को पुल से निकाले जाने के बाद लोगों ने राहत की सांस ली है। आप तस्वीरों के माध्यम से भी देख पा रहे होंगे किस तरीके से पुल को जो है वो खोदकर बच्चे को निकाला गया है। रेस्क्यू टीम लगातार वहां पे मौजूद थी, कई पुलिस अधिकारी भी वहां पे मौजूद थे ताकि बच्चे को जो है सही सलामत बाहर निकाल लिया जाए। आपको बता दें कि बच्चा दो दिन से लापता था, जिसके बाद कल शाम ये पता चला कि बच्चा जो है वो पिलर के बीच में फंसा हुआ है, जिसके बाद परिजनों को पता चला और प्रशासन वहां पे मौजूद हुई और प्रशासन लगातार रेस्क्यू करने में लगी हुई थी। अब जो है इसमें प्रशासन को सफलता मिली है और पूरे पच्चीस घंटे बाद जो है बच्चे को निकाल लिया गया है। बच्चे को अभी Sasaram सदर अस्पताल लेके जाया गया है ताकि उसकी प्राथमिक जो जांच होती है वो कराई जा सके। हालांकि आपको बता दें कि हमने पिछली खबर में आपको बताया था कि बच्चे के माता पिता का कहना है कि बच्चा मानसिक रूप से बीमार था और जिसके बाद जो है दो दिन पहले ही बच्चा लापता हुआ था और अब जो है बच्चे को निकाल लिया गया है सही सलामत। उसको अब हॉस्पिटल लेके जाया गया है ताकि उसकी जांच हो सके, क्योंकि पच्चीस घंटे से जो है बच्चा पिलर के अंदर फंसा हुआ था और एस डी आर एफ की और टीम जो है लगातार कोशिश कर रही थी बच्चे को निकालने के लिए और एस डी आर एफ की टीम को कामयाबी मिल गई है। बच्चा बाहर निकल गया है, सदर अस्पताल में उसका इलाज चल रहा है, बच्चा सुरक्षित है, सही सलामत बाहर निकाल लिया गया है। दरअसल आपको बता दें कि नासिरगंज दाऊदनगर मुख्य पथ पर स्थानीय थाना क्षेत्र के जमालपुर व वहीं आपको बता दें कि उपेंद्र कुशवाहा भी पहुंचे थे मौके पे, घटनास्थल पे, जहां पे बच्चे को जो है निकाला जा रहा था। लेकिन अब आखिर पच्चीस घंटे बाद जो है एस डी आर एफ की टीम को कामयाबी मिली है, बच्चे को सही सलामत निकाल लिया गया है। बच्चे का इलाज जो है प्राथमिक जांच के लिए सदर अस्पताल भेजा गया है और बच्चा सुरक्षित है अपने माता पिता के साथ। तो फिलहाल के लिए खबर में इतना ही। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें, फेसबुक पेज को लाइक करें। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।